नमस्का दोस्तों आज के डिम जानेंगे अगर आपका इस तरह का स्टार्टर है और समय से मॉटर लगे रहेंगे इस स्टार्टर के साथ कनेक्शन किया होगा और आपका स्टार्टर काफी हमिंग आ रहा है क्यांकि इसके इस तरह के कॉंटेक्टर लगे रहेंगे यह तो पहले मार्सका के बारे मददा यह करता हूं ये स्टाट वुदरन है और श्रह्पट स्टर्क करते हैं ज्यादा आयलोड़ेने के लिए यह rebad बढ़न कम यूज करते है ठीक है यह सिप आपका नॉन्मल रूनिंग कंडिसेंस टार्ट और बढ़न का यूज करेंगे अगर यह नहीं काम करता अगर आपको यह दो मिट के लिए इसको दबा के रखेंगे ज्याधा डंग के लिए तो आपके मोटर की वार्निंग चल सकते तो इस तरह से इसके कंटक्ट है करके बताता हूं तो यह यहां इसके रिख रूंद होजाता है धूल जमा हो जाता है यसकी वज़े से भी आपके जो मोटर काफी आवाज कतेывать आख require-energy 2 में हो इसको थीक साथ deset carbon portfolio सब्सक्राइब हो जाए तो यह एक रीजन है और दूसरा इसने कई बार ज्यादातर होते है कि वजह से भी यहां पर यहां में में कावाज्या बने याने अब 230 मिलना चाहिए उसके वज़ा 210-205-2190 वोल्ट मिलते हैं कम वोल्टेज मिलते हैं डो वोल्टेज की वज़े से यह स्टार्टर उसमें आवाज काफी ज्यादा आती है तो दूसरा कि कई बार यह टर्मिनल रहते हैं तो यह टर्मिनल भी आपके लूज रहेंगे त आपको का जितने बी टर्मिनल यह टर्मिनल यह कॉंटेक्टर के थिक्तर से रही को टाइक कर दे हैं डुसरा जो कि उसके साफ चाहां के फिसके के आपको कि आपको केहार हों पर कम होगा 0-800 फरो यह डूस्टें को थो इस चोटे की वीडो आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं तो आज के लिए एक नहीं मिलते हैं अगले उडियो में थैंक्स वरॉचिंग जैहीं जैहीं भारत